नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं news eighteen India, मैं हूं आपके साथ रितिका सिंह। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीख जैसे जैसे नजदीक आ रही है, वैसे वैसे सियासी तपिश भी बढ़ती जा रही है। अगले साल की शुरुआत में होने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में पहले एक बार फिर हिंदू और हिंदुत्व का मुद्दा सुर्खियों में है। news18 इंडिया के चौपाल के मंच पर Congress नेता Kanhaiya Kumar ने हिंदू बनाम हिंदुत्व पर बहस को बेमतलब बताया। चौपाल के मंच पर Congress नेता Kanhaiya Kumar ने राम के नाम पर राजनीति नहीं करने की बात कही।
क्या फर्क है हिंदू और हिंदुत्व, हिंदू धर्म और हिंदुत्व में?
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये बहस मैं समझता हूँ बिना मतलब का है।
क्यों?
बिना मतलब का इसलिए है, आर एस एस के जो राम है ना, उसका एक राजनीतिक उद्देश्य होगा।
अब आप अब आप कह रहे हैं आर एस एस के, अभी आपने कहा इनमें राम है, मुझ में राम है, सब में राम, आप कह रहे हैं आर एस एस के राम अलग है।
लेकिन मेरी दादी, सुनिए, मैं वही कह रहा हूं, लेकिन मेरी दादी जो है, मेरे घर के जो लोग हैं, मेरे परिवार, मेरे समाज, मेरे गांव के जो लोग हैं, उनके जो राम है ना, वो उनके आस्था का विषय है और वो बिना मतलब का इसके नाम पे कोई राजनीति नहीं चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि राम जी का नाम लेकर के, धर्म का नाम लेकर के असली मुद्दों को गुमराह किया जाए।
बिना, एक तो ये राजनीति बिना मतलब के हो ही नहीं रही है, बिल्कुल मतलब से हो रही है, ये बिल्कुल मतलब से हो रही है राजनीति। आपने कहा ना बिना मतलब से, बिल्कुल मतलब से हो रही है, दिख रहा है ये राजनीति सब तरफ से मतलब से हो रही है।
हम कह रहे हैं कि ये ये धर्म के आधार पर इस देश में किसी भी प्रकार की राजनीति खतरनाक है।
news eighteen India के चौपाल के मंच पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र शेखावत ने कहा कि बीजेपी धर्म के नाम पर राजनीति नहीं करती है। गजेंद्र शेखावत ने दावा किया है कि देश की राजनीति में जनता अब विकास के आधार पर वोट देती है, धर्म के नाम पर बिल्कुल नहीं।
हिंदू और हिंदुत्व की परिभाषा नए सिरे से गढ़ी जा रही है। आपके मुताबिक, उन्होंने तो बता दिया, आपके मुताबिक हिंदुत्व क्या है और हिंदू क्या है?
मुझे लगता है कि मैं दर्शन शास्त्र का विद्यार्थी होने के नाते ये कह सकता हूँ कि धर्म एक जीवन पद्धति है।
वाह।
जो कुछ धारण किया जा सके वो धर्म है, बाकी शेष सारी पूजा की पद्धतियां हैं। ईश्वर को प्राप्त करने के अनेक मार्ग हो सकते हैं, मेरी अपनी आस्थाएं हो सकती है, अपना विश्वास हो सकता है, लेकिन धर्म के आधार पर ये राजनीति करना न तो भारतीय जनता पार्टी में कभी था, न कभी है और न कभी रहेगा। कुछ लोग अपने व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं के लिए या कुछ ऐसे दल जो सत्ताओं से नकार दिए गए वापस उस स्थान पर पहुंचने के लिए ऐसे मार्गों का सहारा लेते हैं। मुझे लगता है कि अब इक्कीसवीं शती में भारत का मतदाता और विशेष रूप से युवा पीढ़ी का मतदाता वो इन सब चीज़ों से ऊपर उठ गया है। दो हज़ार चौदह के बाद में इस देश में राजनीति में अगर कोई एक विषय रहा है, कोई एक आकलन का आधार रहा है, तो वो विकास रहा है और आने वाले समय में वही रहने वाला है।
और इसके साथ ही कहा गया कि भारत के बाहर संकट में फंसे हिंदुओं का देश में स्वागत है, क्योंकि भारत एक हिंदू बाहुल राष्ट्र है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि भारत में बाबर युग से पहले हर व्यक्ति हिंदू था।
आप सी ए ए के बहुत बड़े समर्थक हैं, तो बांग्लादेश के बंगाली हिंदू, उनको असम की नागरिकता मिले, वो असम में आकर बसे, आप तैयार हैं?
देखिए, मैं बांग्लादेश का ऊपर कमेंट करना नहीं चाहूँगा, इसलिए ये मेरा पड़ोसी देश है। लेकिन अफगानिस्तान में जो हुआ, उन आ, वो सिचुएशन देखने का बाद लोगों का मन में ये कोई संदेह नहीं रहना चाहिए क्यों मोदी सरकार ने सी ए ए लाया था। भारत हिंदू का एक सिविलाइजेशन था और भारत एक हिंदू हिंदू का सिविलाइजेशन रहेगा। सो दुनिया में जहां कहीं भी हिंदू का तकलीफ हो, वो लोग को भारत लौट के आने का अधिकार होना चाहिए, जहां भी हिंदू का तकलीफ हो। मैं नहीं बोल रहा हूं कि कोई तकलीफ होने से भारत का मुस्लिम अगर अमेरिका में है उनको नहीं आना चाहिए, लेकिन भारत एक हिंदू सभ्यता था, भारत एक हिंदू सभ्यता रहेगा। तो अगर कोई जगह में हिंदू का तकलीफ होता है, रिलीजियस पर्सिक्यूशन होता है, तो उनको अपना मातृभूमि में लौट के आने का अधिकार होना चाहिए।
इसी पर तो दर्द है कि धर्म के आधार पर क्यों भाई?
धर्म का आधार में ही तो है दुनिया। हम लोग पांच हजार साल पहले से तो ये धर्म का आधार ही तो भारत भारत हुआ करता था।
नहीं, नागरिकता धर्म के आधार पर क्यों? सबसे बड़ा विरोध यही है ना।
नागरिकता देखिए आप लोग, नहीं नहीं आप आप बताते हैं, देखिए देखिए अगर अगर मेरा ये मातृभूमि है, इंसिडेंटली एक्सीडेंटली हर हिंदू का हर हिंदू का मातृभूमि भारत है।
अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में अहमदिया, अफगानिस्तान से कितने मुसलमान भाई लटके हुए मिले, उनकी नहीं है क्या?
भारत से ही तो सभ्यता जन्म हुआ था ना, unless you have got converted in America from some other religion to Hindu. तो हर हिंदू का जो रूट है वो भारत में बसा हुआ है, हिंदू का है, हिंदू का।
हिंदुस्तानी की है ना, हिंदू से।
It was a Hindu civilization. यहां में वेद होता था, यहां में उपनिषद होता था। हिंदू, हर हिंदू का जो रूट है वो भारत से जुड़ा हुआ है। तो मेरा जहां भी तकलीफ होगा, मेरा पास इतना अधिकार होना चाहिए भारत में लौट के आने का।
चौपाल के मंच पर Congress नेता सलमान खुर्शीद ने अपनी विवादास्पद किताब का जिक्र करते हुए एक बार फिर कहा कि किताब में उन्होंने हिंदुत्व पर कोई विवादास्पद बात नहीं लिखी है। उन्होंने दावा किया है कि किताब में हिंदुत्व को बोको हरम के बराबर नहीं बल्कि उसी के समान लिखा है।
इस किताब के आने के बाद इसके पेज नंबर एक सौ तेरह पे जो सैफरन स्काई करके चैप्टर है, उसमें एक शब्द लिखा हुआ है जिसमें हिंदुत्व की तुलना बोको हरम और I S I S से की गई है।
हिंदू के लिए मैंने कहा वो लोग जो बहुत उदार और एक बहुत ऊंचे धर्म में विश्वास रखते हैं।
जी।
हिंदुत्व वो जो उस हिंदू धर्म की, हिंदू धर्म को का दुरुपयोग करते हैं। इसलिए या तो इस किताब को पढ़ा नहीं है या किताब को पढ़ना नहीं चाहा है।